एक फोटोग्राफर जिसके पास सूपर हुमन एबिलिटीस है इस सिरियल कियर से एक छोटी सी बच्ची को कैसे बजाएगा और अपने पैर को कैसे फिर से पालेगा यही इस मुवी की स्टोरी लाइन है आज की मुवी वर्ल्ड आफ साइलेंस यह 2006 की कोरियन मुवी में आपको एस्टोरी करने वाला हूँ यह एक मिस्टेरियस ठ्रेलर मुवी है तो चलिए शुरू करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हमें टैलेंट शो का एक सीन दिखाया जाता है यह एक लड़का स्टैलन शो में जाने वाला होता है उसके पास एक special abilities होती है नेक सीन में हमें दिखता है कि एक लड़की इस लड़की को देख रही होती है टीवी पर जब यह अपनी abilities रिप्रेजेंट करता है तो सब लोग इसकी वा कर रहे होती है तुमारी abilities को देखकर audience ने तुमारे लिए एक nickname रखा है क्या तुमारा कोई nickname है यह लड़का कहता है कि मेरी friend ने मुझे एक nickname दिया था यह जो लड़की है यह इसकी friend है यह दोनों इसका nickname पुकारते है इसका nickname monster होता है और इसके बाद यह लड़की टिवी देखते हुए अपने आपको fast लगा लेती है यह लटक जाती है और खुदखुशी कर लेती है इसके आप 15 साल गुजर चुके है यह हमें दिखता है यह जो लड़का था यह आप photographer बन चुका है इसका नाम John है John की friend मर गई उसके बाद वो 15 साल तक इस country में नहीं आया था वो पहली बार 15 साल में अब आ चुका है इसके बाद Nixon में हमें दिखता है कि एक police officer जिसका नाम Arthur है यह police station में उसका जो superior है यह बहुत ही lazy है इसलिए इसे डाट रहा होता है एक जोर है जिसको Arthur को पकड़ना है और उसे पकड़ने रहा इसे वो games खेल रहा है पर इसके superior को अच्छा नहीं लग रहा इसका superior इसे काम करने के लिए बोलता है Nixon में हमें दिखता है कि John एक घर आ चुका है यह जो घर है इसना रेंड क्या होता है इस घर के owners कुछ 15 दिनों के लिए बाहर गए होते है तो 15 दिनों के लिए यहाँ वो रहने वाला होता है यह एक phenomenal photographer होता है अब Nixon में इसने जो सब photos लिए होती है एक magazine वाली को दिखा रहा होता है इस magazine वाली को इसके photo बहुत ही पसना आते है यह कही थी है कि next month तक तुम अगर यहाँ रुके तो हम तुमें बहुत जादा पैसे दे सकते है John solo काम करता है बस सिर्फ इन के लिए वो काम करे इसलिए उसे hire करना चाहते है John इस पर कुछी नहीं बोलता क्योंकि इसे इस country में नहीं रहना नेकसिन में हमें फिर से आर्था दिखाय गया है वो अपने partner के साथ एक station पर आ रहा होता है तो चोर है यह उसे station पर मिलने वाला है इसका जो partner है इसे care होता है कि जिस तरह से तुम रह रहे हो इसा तुमें नहीं रहना चाहिए आर्थार अकला होता है और अपने आपकी कभी भी वो care नहीं करता वो इसे चाहने वाला नहीं है तो वो जिस तरह से उसे चाहिए उसी तरह से जीता है उसका friend उसे कहता है कि तुम मेरे साथ डिनर के लिए आ सकते हो पर इसके लिए वो मना कर देता है स्टेशन पर एक अंधिया औरत को कुछ magazine सेल करते हो दिखता है तो उससे पूरे magazine वो buy कर लेता है बहुत ही compassionate police officer है जो भी सब इस दुनिया में गलत होता है इस सब से इसे फरक पड़ता है अब Nixon में हमें दिखता है कि Arthur और John ये दोनों एक ही train में जोन चोर को देख रहा होता है चोर के साथ कुछ गुंडे है और ये एक lady का purse छिलने वाले होते है जोन फिर उसके पास आता है उससे कुछ बाते करने लग जाता है जब इटेंस टॉप हो जाती है तो जोन को ये चोर अपने सातियों के साथ बाहर निकाल लेता है आर्थर भी इसे spot कर लेता है और इनका पीछा करता है जोन इस lady को कह रहाता है कि उस lady का purse इसे नहीं लेना चाहिए इस चोर ने फिर इसे मारने के लिए बातरों में लाया होता है जोन को मारने के लिए इसका साथी आगे जाता है तो जोन इसे slap कर देता है चोर और उसका friend ये दोनों मिलकर अब जोन को मारने वाले होते हैं तो वहां आर्थर आ जाता है आर्थर इसमें से एक को मारता है और जो man चोर होता है ये वहाँ से भाग जाता है आर्थर इसका पीछा कर रहाता है और इसे अभी भी गेम से खेल रहाता है आर्थर को मालूम है ये जो चोर है कोई बुरा चोर नहीं है ये किसी को भी हट नहीं करता अपने किसी friend की तरह ही इसके हो chase करता है ये जब इसे पकड़ रहाता है तब ये आर्थर को उसके superior का call आ जाता है एक murder हुआ होता है इसके investigation के लिए उसे बुलाया जाता है murder scene पर जब आर्थर पोचता है तो वहाँ एक चोटी लड़ की का murder हो चुका होता है अब next scene में हमें दिखता है एक चोटी लड़ की जिसका नाम क्रिस्टी है ये जॉन के घर के बाहर खड़ी हुई है इसके साथ foster care official भी है याद में जॉन से मिलता है जॉन कहता है कि ये जो family यहां रह रह रहे थी ये 15 दिनों बाद आने वाली है ये जो क्रिस्टी है इसका खायल ये family रखने वाली थी foster care वाला उसे कहता है ये जो situation है ये बहुत ही complicated है ये foster care वाला उसे कहता है कि ये जो लड़की है इसके पास जाने के लिए कही भी नहीं है अगर तुम इसे 15 दिनों के लिए रख लो तो बहुत ही सही होगा ये तुम्हें ज्यादा trouble भी नहीं करेगी जान भी इसके लिए अब मान जाता है नेक सीन में हमें आर्थर crime scene की photos देखता हो दिखता है crime scene होता है यहाँ बहुत एक doll होती है उसका friend उसे कहता है कि जो लड़की मरी थी उसे पहले drug किया गया था एक rare mushroom होता है जिससे drugs की तरह effect आता है यह उसे खिलाया गया था आर्थर को लगता है कि यह तो अभी शुरुआ थे यहाँ और भी murder होने वाले है इसके बाद नेक सीन में हमें जान का past दिखाय गया है जान के school में एक नई लड़की आई थी movie के first में हमने देखा था कि इसी लड़की ने suicide कर लिया था पहले दिन पर किसी से भी बात करने से डर रही थी पर यह फिर जान के पास आकर बेट गई थी जान इसे देखते ही like करने लग गया था इन दोनों में अच्छी से friendship तब ही से हो गई थी उसकी जो सब इसके साथ memories होती है यह वो सपने में देख रहाता है क्रिस्टी देखती है कि जॉन अपनी कुर्सी परिस हो गया है तो उसके लिए blanket लेकर आती है नेज़ दिन जब आता है तो breakfast के लिए जॉन सिर्फ snack ही लाता है यह लड़की कहिती है कि तुम्हें जादा healthy खाना चाहिए जॉन ने कुछ भी सुना नहीं इस तरह से वो उसको ignore कर देता है अब नेक सिन में हमें दिखता है कि आर्थर और उसके boss को और एक class मिल चुकी है इस murders का अब pattern उबर कर आ रहा है यह एक serial killer का काम है अब इन्हें पता चल जाता है क्रिस्टी से मिलने उसके पहले जो foster care में उसका खैल रखने वाली जो होती है वो आती है इसका नाम Elena होता है Elena फिर क्रिस्टी के बारे में पुछती है वो कैसी है उसका हाल कैसा है यह सब उसे पुछती है क्रिश्टी कहती है कि जौन मुझसे ज़्यादी बाते नहीं करता वो हस्ता भी नहीं और कभी-कभी मुझे अंसर भी नहीं करता एलेना उसे कहती है कि उसे awkward महसूद हो रहा होगा क्रिश्टी ज़रा नाराज होती है तो उसे वो cheer up करती है एलेना के थी कि क्या इस तरह से तुम अपनी मदर से मिलने वाली हो क्रिस्टी की जो मदर होती है यह होस्पिटल में होती है यह कोमा में होती है इसी वज़े से क्रिस्टी का खैल नहीं रख पाती इस टीके फादर मर चुकी होते है इसलिए इसे फॉस्टर केर में रहना पड़ता है निक्सिन में हमें जॉन सिटी में गुमता हो दिखता है वो इंस्पिरेशन ढूंटे ढूंटे सिटी में अलग-अलग स्पॉर्ट पर आता है एक जगा पर हो जाता है तब एक बच्चा सड़क पर बेठा हुआ होता है सड़क पर पड़ा हुआ जो खाना होता है वो वो खा रहा होता है जॉन फिर उसके पास जाता है उसे उसके घर पर लेकर आता है जब वो घर में देखता है तो इस बच्चे की मदर मर कर पड़ी हुई होती है पर बच्चे को अपने साथ ही उसे रखना है, तो इसलिए एक चाकू लेकर वह अपने बच्चे के गले पर रख रहा होता है, यानि कोई उसे अरेस्ट ना कर पाए, जॉन नेगोशेट कर रहा होता है आर्थर जो जॉन को यहाँ दिखता है तो आश्याज चकित होता है जॉन फिर इस फादर को समझाता है वो कहता है कि मुझे मौलो में कि तुम इसे अच्छी लाइफ देना चाहते हो पर यह impossible है कि तुमने देखा था किस तरह से यह रह रहा था यह फादर भी अब समझ जाता है वो और रोने लग जाता है अपनी लाइफ जो है यह नीचे रख देता है जॉन रात में एक बार में आता है हाच उसे अपनी जो फ्रेंड है इसकी बहुत ही आद आ रही होती है और फ्लैश्बेक में इन दोनों का सीन दिखाया जाता है जॉन और उसकी फ्रेंड चट पर है उसकी फ्रेंड आज बहुत ही डिस्टब है यह इसे पूछता है कि क्या हुआ है यह उसे कुछ इबता नहीं होती तो यह कहता है कि तुम्हें मालूम है क्यों पता कर सकता हूँ उसकी फ्रेंड फिर उसे पता देती है उसके जो स्टेफ फादर होते है इसका शोशन कर रहे होते है यह इससे बहुत ही इंपारेस्ट होती है कुछ रेट के भाहा आ गए होते है और यह सुन लेते है अब स्कूल के बच्चों को यह पता चल चुका है वैसे वो बहुत इंपारेस्ट हो जाती है अब हमें रिजन मिल चुका है क्यों जॉन की फ्रेंड ने अपने आपको फास्ट लगा लिया था जॉन की जो सब पावर से जैसे मोवे आगे चलेगी वैसे हमें पता चलता रहेगा अब नेकसिन में आर्थर और उसका फ्रेंड हमें दिखते है जो केस है इसे वो डिसकस कर रहे होते है क्या सिमेलरीडीज है यह वो चेक कर रहे होते है सोचते सोचते इन्हें पता चल जाता है कि जो सब छोटी लड़कें मर रही है यह सब foster care की है इनकी जो parents है यह मर चुके है नेक सिन में हमें दिखता है कि रात में बहुत ही देर में John घर पर आता है Christy उसे दिखनी के लिए आती है तब John को injury हो चुकी हुदी है जब John छोटी लड़के को उसके फादर से बचा रहा था तो उसके फादर ने इसका हाथ काट दिया था यह इसके हाथ को सब bandages वगरा करकर देती है एक blanket लेती है और उसे पहना दिया अब नेक सिन में हमें दिखता है कि Arthur और उसका friend Elena के पास आई हुए है उसके फास्टर केर में लड़किया है इन सब के नाम वगरा उसे दे देती है जब यह दोनों जा रहे होते है तो क्रिस्टी का भी है उसे पता दे देती है क्रिस्टी के साथ एक mistake होई थी जिसे वज़े से वो दूसरे आदमी के साथ रह रही है यह सब information यह अब आर्थर को दे देती है आर्थर का जो शक होता है यह फास्टर केर के official पर ही होता है जो आदमी क्रिस्टी को जौन के यहाँ छोड़ने के लिए था इसे लगता है कि यही serial killer है आर्थर भी इसके घर पहुँच जाता है घर में चानने के बाद इसे पता जलता है कि यह जो आदमी है इसकी लड़की मर गई थी इसके वाइफ ने भी इसे divorce दे दिया है तब आर्थर सब investigation कर रहा है तो उसे जौन पर भी शक जाता है जहाँ पर भी crime हो रहे थे वहाँ दो बार उसने उसे देखा था पहली बार चोर को पकड़ने हो गया था तो वहाँ उसे देखा था और नेक्स टाइम एक आदमी ने अपनी वाइफ को मार दिया था तब इस crime scene पर यह था आर्थर फिर जौन के घर पर आ जाता है बहुत सारे photographs यहां लगाई होती है यह देखता है यह बहुत सारी छोटी लड़कियों की भी photos होती है हाथ तो फिर जौन के साथ meeting करता है जो सब यह हो रहा है इसका जो भी सब suspicion है यह उसे पूछता है जौन कहता है कि लोगों के emotion से में पता कर सकता हो कि वो अब क्या करने वाले है उनकी दिमाग में क्या चल रहा है यह सब जौन को पता चल जाता है जिस जगापर जौन गया था यह इसकी instinct उसे लेकर गई थी इसे एक अलग feeling आती थी और वो उसको follow करता था अब next scene में हमें दिखता है क्रिस्टी अपनी मदर से मिलने के लिए आया होती है इसकी स्कूल में gathering होने वाले होती है वहाँ वो sing करने वाले होती है अपनी मदर को एक गाना sing करकर वो सुना रही होती है तभी इसे चकर आ जाती है और यह गिर जाती है टॉक्टर फिर जॉन को बुलाते है जॉन को पता चलता है कि क्रिस्टी जो है इसको कॉर्णिया ट्रांस्परांट करवाना पड़ेगा नहीं तो इसकी जो eyesight है यह पूरी जा सकती है इसी वज़े से इसे चक्कर आई थी आर्थर जॉन का सब बैगगराउंट सेकरा चेक करवाता है जॉन जो था यह अलग कंट्री में था और उसके पहले मर्डर हुआ था अब जॉन पर जो suspicion है वो अब सब चला गया है नेक सिन में आर्थर अपने बॉस के साथ होता है जो सब अपडेट से यह अपने बॉस को दे रहा होता है उसका बॉस उसे पुछता है कि क्राइम सिन का क्या मैंटर है आर्थर ने इसका study क्या होता है वो कहता है यह जो killer है यह उसके जो victim से इनके बहुत ही care करता है इसे लगता है कि इनको बचा रहा है इन्हें वो doll देता है यानि कि वो comfortable महसूस कर पाए आर्थर का जो शक है यानि कि foster care का official उसके बारे में इससे कहता है अब foster care के official पर इसका और भी ज़्यादा गाड़ा शक हो जाता है नेकसिन में हमें दिखता है कि जो जो और पकड़ने पाया था वो city में है एक घर में वो खोश जाता है इस घर में हम देखते है कि serial killer की जो doll थी वो यहाँ मोज होते है यानि कि जो घर है यह serial killer का है यहाँ पर वो एक pot देखता है और इसमें mushrooms पड़े होते है हम मालूम है यह जो mushroom से यह drugs की तरह काम करते है यह चोर खा लेता है जब यह यहाँ से बाहर निकल जाता है तो है हस्ते हस्ते street से जा रहाता है इस drugs के नशे में होता है यह street में जोरी कर रहाता है तो भी इसे पकड़ा जाता है और police custody में आ जाता है हम next cinema में दीखता है कि क्रिस्टी की जो कैदरी है इसमें John आया हुआ है क्रिस्टी को बुरा लग रहा होता है क्योंकि वहाँ कोई भी नहीं है पर जब यह John को देखती है तो वह अच्छे से गाने लग जाती है इसके बाद यह हमें एक पार्क में दिखाये गए है क्रिस्टी उसे कहती है कि कभी मुझे कोई भी मिलने के लिए नहीं आया था उसकी मदर आनी भाई इसे वज़े से बहुत ही बुरा लग रहा है कि तुम्हारी मदर तुम्हारे लिए बहुत ही प्राउड है जब जॉन क्रिस्टी को लेने के लिए हस्पिटल में गया था तो इसकी मदर से भी मिला था इसकी मदर का माइड इसने रीड किया था क्रिस्टी को कहता है कि मुझे तुम्हें कुछ सिक्रेट बता रहा है ये उसके कान में उसकी जो ability से इसका secret पता देता है ये इसे भुशता है गर तुम कहीं भी जा सको तुम्हें कहा जाना है क्रिस्टी फिर जा रोल और कोस्टर विगरा होता है वहाँ उसे लेकर आती है एक बहुत ही अच्छा सा day was paint करती है जब दोनों river में boat से जा रहे होते हैं तो क्रिस्टी जान की camera के बारे में भुशती है ये इसे camera कैसे चलाते हैं ये सिखना जाती है जान भी इसे सब कुछ सिखा देता है जान की जब वो फोटर ले रहे होती है तो हस नहीं रहा होता यह उनकी मदर है तो तुम्हें इसी मदद करने चाहिए थी जॉन कहता है कि अगर मैं चाहता फिर भी इनकी मदद नहीं कर पाता अगर मैं इनकी मदद करता फिर भी यह मर ही जाती तो इसमें करने का फायदा क्या क्रिस्टी को यह बहुत ही पसना लगता है वो कहती है, वो कहती है कि मेरी मदर उटने वाली है जैसे तुम इस पंचे पर गिव अप करे हो, उसी तरह से मैं उस पर गिव अप नहीं करने वाली है इसकी मदर फिर से उठेगी, इसी hope पर यह जी रही होती है पर John इस thinking को support नहीं करता, इसी वज़े से क्रिस्ट को बहुत ही बुरा लगता है इसे hate करती है यह कहिक कर वहाँ से चले जाती है क्रिस्ट ने जो जॉन की photo ली उती है वो print कर रहाता है जब इसे वो देखता है तो अपने आप से कहता है यह तुम यह smile करना deserve नहीं करती है जॉन की friend ने suicide कर ली थी तो अपने आपको ही गुनेगार मानता है वो इसे help कर सकता था पर इसने नहीं की थी आर्थर को लगता है क्रिस्टी को छोड़ने के लिए foster care का official आया था अब उसका जो next target होगा वो क्रिस्टी हो सकती है इसलिए क्रिस्टी को protect करने के लिए उसके वो पीछे ही रहता है क्रिस्टी अपने मदर से मिलने जाती है उसकी photos लेती है स्रेट से जब यह जा रही होती है तो इसे फिर से चक्कर आ जाती है इसे eye transplant की बहुत ही जरूरत है वरना इसकी पूरी eyesight चली जाएगी जब इसे चक्कर आती है तो अब Arthur इसे देखनी के लिए जा रहा होता है यह रस्ते से cross कर रहा होता है तो इसे अपने गाड़ी से टकरा देता है Arthur यह बेऊश हो जाता है यह सीरियल किलर फिर क्रिस्टी को लेकर जाता है जोहान रात में जब घर आता है तो क्रिस्टी बहान ही होती यह बहुत परेशान हो जाता है स्कूल में जाकर आता है जिस रस्ते से वो घर आती है यह रस्ता भी ओ देखता है इस रस्ते बर उसका कैमेरा उसे मिलता है यह जब पुलिस के पास आता है तो उसे पता जलता है क्रिस्टी आगवा हो चुकी है Arthur hospital में होता है, वो पूलीस टेशन में आ चुका होता है, क्या हुआ यह सब वो उसे समझाता है पूलीस टेशन में ही इने और एक यूज मिलती है, और एक लड़ीकी की dead body इसे मिली हुई होती है John अब बहुत ही डर जाता है, यह डरते हुए ही उस crime scene पर भोचता है जब ये लाज देखता है ये क्रिस्टी की नहीं होती आर्थर जॉन को घर जाने के लिए बोलता है आर्थर जब पुलिस टेशन में पहुचता है तो वहाँ वही चोर होता है जो मश्रूम खाकर वो ड्रग ढो गया था ये मश्रूम के बारे में दुसरे पुलिस आफिसर को बता रहा होता है तो वह आर्थर को क्लिक होता है आर्थर को पता चल जाता है कि ये सिलर किलर का इगर था ये इस घर का पता उसे बुचता है ये जो चोर था इस घर से उसने एक टेप चोरी खी थी इस टेप में एक छोटी लड़की थी जिसका मर्डर हो चुका है आर्थर और सब पुलिस जिस घर का पता उसने दिया होता है इस घर पहुच जाते है जॉन जब घर जाता है तो अपने आपको कोसने लग जाता है जॉन की परचाई उसे शीशे में देखती है वो परचाई उसे कह रही होती है कि तुम कोई भी उसे हेल्प नहीं कर सकते है जॉन अब अपने बिलीव को मानना नहीं चाहता वो कहता है कि मैं उसे हेल्प कर सकता हूँ वो शीशे को तोर देता है जॉन कृस्टि की जो पचपन की फोटोग्राफ्स थी यह देखने लग जाता है थोड़ी देर बाद यह पुली स्टेशन में आता है पुली स्टेशन में आने के बाद इसे सिरेल किलर का जो घर है मिल चुका है, इसके बारे में पता चल जाता है जो टेप चोर के पास थी यह इससे दिखाई जाती है इस टेप से इसकी इंस्टींट से इसे पदा चल जाता है कि फोस्टर केर में जो Elina थी यही सी्रियल किलर है अम Nixon में हमें Elina के साथ कृष्टी दिखती है Elina उसे कह रहे होती है कि ठीक है सब ठीक है मैं तुम्हें हाट नहीं करने वाली मैं तुम्हें तो एक अच्छी जगा पहुचाने वाली हूँ यह उसी कहती है कि तुम्हें अब हेवन में जाना है Nixon में दिखता है कि John अपनी पावा से जिस जगा पर सीलेर किलर है उसे हो ढून लेता है इस जगा पर हो जाता है तो एलीना छुप जाती है Christie को उसने mushroom का सुप दिया ओता है जिसे हो सोग गई होती है अब police को भी पता चल जाता है कि जो एलीना है यही सीरिल किलर है एलीना एक साइकोपैथ है और इसका diagnosis भी हुआ था ये भी उन्हें पता चल जाता है जान जब Christie को ढूण लेता है तो एलीना वहा आती है और कहती है कि मेरी बेवी को मुझे वापच कर दो इसे लगता है कि Christie इसकी ही बेटी है एलीना फे एक दंडा लेती है और इसके पेट में डाल देती है Christie को बचाने के लिए वो यह सब कर रही है जान उससे कहता है कि यह जो सब तुम कर रही हो यह सब खतम हो चुका है एलीना एक साइकोपैत होती है तो कि दी कुछ भी खतम नहीं हुआ है एलीना की वज़े से इस घर को आग लग गई होती है तो इसी आग में उपने आपको जला देती है जान बहुत ही इंजोर्ट हो चुका होता है तो अब क्रिस्टी को बचाने पा रहा होता फिर वो पूरा ट्राय करता है जब आर्थर वहाँ पहुचता है तो क्रिस्टी को बचाने के लिए वो अंदर पहुच जाता है जॉन क्रिस्टी को बचाते बचाते जल भी जाता है आर्थर जब अंदर आता है तो जॉन उससे कहता है कि सिर्फ क्रिस्टी को बचा लो पहले इसे लेकर जाओ और फिर मुझे बचाने के लिए आना जॉन को पता होता है कि वो अब बचने नहीं वाला जब ये आख खतम हो जाती है तब ये अंदर जाते है जॉन को वो जब देखते है तो जॉन ने अपनी आखो पर अपने हाथ रखे होते है क्रिस्टी को आई ड्रांस्प्रांट की जरूरत है तो मरने के बाद अपनी आख वो क्रिस्टी को देना चाहता है ristie को अब आग मिल जाती है John की funeral पे Christy हमें दिखती है यहाँ पर Arthur भी होता है Arthur Christie को कहता है कि वो अच्छे place में होगा वो आप birds भी होते है यह कहता है कि birds को sound वो सुन रहा होगा Christy फिर Arthur को कहती है कि यह सुननी पाता था John ने उसे एक secret बताए था यह वही सिक्रेट था जो सब लोग बोल रहे थे यह कभी भी इससे सुनने नहीं देता था पर इनका माइंड जो था यह वो रीड कर लेता था इनकी फिलिंग्स के तुरू यह क्या बता रहे है यह इससे समझ में आ जाता था जोन का कार अचिडन्ट होआ था इसे वचे से इसके हीरिंग सब चली गई थी क्रिस्टी के थी कि मुझे पता है कि वो एक अच्छी जगा है अब लास्सिन में हमें दिखता है कि जो है हेवन में अपनी फ्रेंड के साथ है जोन के फ्रेंड हसरी होती है तो John कहता है कि तुम क्यों हसरी हो वो कहती है तुम्हारे आसपास मझे बहुत ही comfortable महसूस होता है यह कहता है कि तुम मझे बहुत ही like करती हो इसलिए मुझे पता है इसकी friend उसे कहती है तुम्हें कैसे बता तुम तुम्हें सुन में नहीं सकते है जॉन के ता है तुम्हेरे heart को में सुन सकता हो यही मोवी खतम हो जाती है जॉन के पास जो ability थी जिससे लोगों के thoughts वो सुन सकता था वो कैसे fail कर रहे है यह सब वो सुन सकता था उसकी friend को जब help चाहिए थी उसे help नहीं कर पाया इसके बाद उससे लगता था कि वो किसी को भी help नहीं कर पाएगा क्रिस्टी जब अगवा हो गई थी तब उसे लगा कि उसके जो beliefs है ये सब गलत है अपनी friend को ये बचा नहीं पाया और अगर क्रिस्टी को इसने बचा लिया तो इसको redemption मिल जाएगा क्रिस्टी को बचाना इसके लिए एक मुप्ती की तरह था जादे जादे क्रिस्टी को उसकी आखे वो दे कर गया इसके बाद हो heaven में बहुत चुका है और अपनी friend को इसने पाली आए हमारे साथ कोई हाथसा होता है इसके बाद हमारे beliefs change हो जाते है हमें लगता है कि हम यह नहीं कर सकते वो नहीं कर सकते एक form belief के साथ हम जीने लग जाते है पर हम भूल चाते है कि यह जो सब है गलत है हम अंदर से हमेशा से अच्छे आदमी होते हैं हम कभी भी किसी का बुरा नहीं चाह सकते हमारे बिल्यू चेंज करने के लिए हमारे पास हमेशा समय होता है हम जो समझते हैं इससे चेंज करने के लिए हमारे पास बहुत सारी अप्रोचों निर्जाती है हमें यह समझना चाहिए और किसी अच्छे चीस के लिए अपने आपक भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नमूरे के साथ तब तक के लिए थैंक यू और आप अपने आपका ख्याल रखिया